दोस्तों, एक बहुत पुरानी कहावत है, जो जागत है वो पावत है, जो सोवत है वो खोवत है। इतने सालों में ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने उगते सूरज को ना देखा हो, क्योंकि मैं सुबह चार बजे उठ जाता हूँ। शायद यही मेरी सफलता का राज है। यह शब्द है बॉलीवुड सुपरस्टार अक्षय कुमार के। इस दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं, उनमें से ज़्यादातर लोग सूरज उगने से पहले ही बिस्तर छोड़ देते हैं। दोस्तों, हम बचपन से ही सुनते आए हैं कि हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए, लेकिन सुबह में ऐसा क्या होता है कि हमें जल्दी उठने के लिए बोला जाता है? आज के इस वीडियो में मैं आपको सुबह जल्दी उठने के सात फायदे बताने वाला हूँ, जो आपको सुबह जल्दी उठने पर मजबूर कर देंगे। और अगर फिर भी जल्दी ना उठ पाए तो इस वीडियो का लास्ट पार्ट जरूर देख लेना। तो दोस्तों, सुबह जल्दी उठने का पहला फायदा है कि आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलता है। जब आप सुबह जल्दी उठोगे तो आपके पास एक्स्ट्रा टाइम होगा बाकी लोगों से जो सुबह लेट उठते हैं। देखो, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। आपकी फील्ड जो भी हो, आप जिस भी रेस में दौड़ रहे हो, उस रेस में आगे निकलने के लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट चाहिए और एक्स्ट्रा एफर्ट के लिए एक्स्ट्रा टाइम चाहिए। वो सुबह जल्दी उठने पर मिलेगा। मान लो नॉर्मली आप छः बजे उठते हो और कल से आप चार बजे उठना शुरू करते हो, तो रोज सुबह आपके पास दो घंटे एक्स्ट्रा होंगे। मतलब कि हर साल 730 घंटे, यानी कि हर साल आपके पास औरों से एक महीना ज़्यादा होगा। अब जरा सोचो, आप लोगों से एक महीना ज़्यादा मेहनत करोगे और अपने गोल्स को उनसे जल्दी अचीव करोगे जो लेट उठते हैं। अब दोस्तों, सुबह जल्दी उठने का दूसरा फायदा है कि आपकी कंसंट्रेशन पावर इंक्रीज होगी। दोस्तों, चार से पाँच बजे के बीच का जो टाइम होता है उसे ब्रह्म मुहूर्त बोला जाता है और इस वक्त हमारे दिमाग का प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स ज़्यादा एक्टिव रहता है। इस बीच अगर हम कोई भी काम करते हैं तो उस पर हम अच्छे से कॉन्सेंट्रेट कर पाते हैं, अच्छे से याद कर पाते हैं। इससे हमारी कंसंट्रेशन पावर इंक्रीज होती है। इसीलिए अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आपको सुबह जल्दी उठकर जरूर पढ़ना चाहिए। अब दोस्तों, सुबह जल्दी उठने का तीसरा फायदा है कि डिस्ट्रैक्शन नहीं होती। दोस्तों, नॉर्मली जब हम दिन में काम करते हैं तो हमें कई सारी डिस्ट्रैक्शन का सामना करना पड़ता है। किसी का कॉल आ जाता है, किसी का मैसेज आ जाता है, काम कुछ और कर रहे होते हैं और दिमाग में कुछ और चल रहा होता है। तो इस वजह से दो घंटे का काम चार घंटे में जाकर पूरा होता है। लेकिन मॉर्निंग में इसका जस्ट उल्टा होता है। जब आप सुबह जल्दी उठोगे तो उस वक्त ज़्यादातर लोग सो रहे होंगे, क्योंकि कोई भी फालतू में अपनी सुबह की नींद खराब नहीं करेगा। और अगर कोई आपकी ही तरह सुबह जल्दी उठकर अपनी नींद खराब कर रहा होगा तो इसका मतलब उसे भी अपनी लाइफ में कुछ अचीव करना है। मतलब कि जो लोग सो रहे हैं वो आपको डिस्टर्ब नहीं कर सकते और जो लोग जग रहे हैं उनके पास आपको डिस्टर्ब करने का टाइम नहीं होगा।
तो उस वक्त आप अपने काम पर अच्छे से फोकस कर पाओगे और सुबह दो घंटे का काम करके आप दिन में चार घंटे बचा लोगे। अब दोस्तों, सुबह जल्दी उठने का जो चौथा फायदा है वो है पॉजिटिविटी। दोस्तों, जब आप रोज सुबह जल्दी उठोगे, अपने काम पर फोकस करोगे, तो आपको अपने अंदर एक पॉजिटिविटी का एहसास होगा। आपके दिमाग में पॉजिटिव थॉट आना शुरू हो जाएंगे कि आप अपने सपनों के लिए अच्छे से काम कर रहे हो, आप अपने आप को धोखा नहीं दे रहे हो, आप लोगों से बेहतर कर रहे हो। आप ऑटोमेटिकली फील करने लगोगे कि आपकी सफलता निश्चित है। इसीलिए सुबह जल्दी उठने से आप हमेशा पॉजिटिव रहते हो। अब दोस्तों, पांचवा फायदा यह है कि आप अपने आप से प्यार करने लगते हो। दोस्तों, जब आप सुबह जल्दी उठोगे, खुद पर काम करोगे, तो खुद को लोगों से बेहतर पाओगे। आपको खुद पर गर्व होने लगेगा, अपने ऊपर विश्वास होने लगेगा और इस वजह से आप खुद से प्यार करने लगोगे। अब दोस्तों, सुबह जल्दी उठने का छठा फायदा यह है कि आप खुद को कॉन्फिडेंट फील करोगे, क्योंकि सुबह जल्दी उठने से आप हर रोज दो घंटे एक्स्ट्रा काम करोगे, जो कि दिन के चार घंटे काम करने के बराबर होगा। इससे आपको हर रोज खुद की ग्रोथ दिखने को मिलेगी। आप हर रोज लोगों से और खुद से बेहतर होते जाओगे, जिससे आप खुद को कॉन्फिडेंट फील करोगे। अब दोस्तों, सुबह जल्दी उठने का सातवां फायदा यह है कि आप खुद को एनर्जेटिक फील करोगे, क्योंकि सुबह जल्दी उठने से हमारा ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है और हमारा प्रीफ्रंटल कोर्टेक्स भी सुबह के समय ज़्यादा एक्टिव रहता है, जिससे हमारी इच्छा शक्ति बढ़ती है, दिमाग ठीक रहता है और हम खुद को एनर्जेटिक फील करते हैं। अब दोस्तों, बात करते हैं कि सुबह जल्दी कैसे उठा जाए। ये सबसे ज़रूरी है, क्योंकि बदलाव के बिना प्रोग्रेस नहीं हो सकती। इसीलिए सिर्फ सोचो मत, इसे सच में बदलो। देखो, सुबह जल्दी उठने के लिए सबसे पहले आपके पास एक वजह होनी चाहिए जो आपको सुबह जल्दी उठने पर मजबूर करे, क्योंकि सुबह के वक्त ऐसी नींद आती है कि चाहे दुनिया तबाह हो जाए लेकिन उठने का बिल्कुल मन नहीं करता। इसीलिए सबसे पहले ठोस वजह ढूंढो। उसके बाद आपको अपने मोबाइल में एक ऐसी अलार्म सेट करनी है जो बहुत ही इरिटेटिंग हो, जिसे आपको तुरंत बंद करने का मन करे और सोते वक्त उसे अपने बेड से दूर रखो। इतना दूर रखो कि उसे बंद करने के लिए आपको उठना ही पड़े। उसके बाद थोड़ा पानी पीकर सो जाओ। अब दोस्तों, जैसे ही अलार्म बजेगा आपको उसे बंद करने के लिए उठना ही पड़ेगा और उसी वक्त आपको यूरिनेट होना पड़ेगा, क्योंकि आप नाइट में पानी पीकर सोए थे। और इसी वक्त आपके पास मौका होगा अपना मुंह धोने का। और सुबह उठकर अगर एक बार आपने अपना मुंह धो लिया तो समझ लो 75% काम आपका हो गया है। अब 25% इस बात पर डिपेंड करेगा कि आप वापस बेड पर जाओगे या सुबह उठने की उस वजह को याद करके अपने काम पर फोकस करोगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में एक नए मोटिवेशन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।